अज देश में पहली बार ऐसे हालात हो गए कि 75 साल में पहली बार देश में केंदर सरकार को दूद पे टेक्स लगाना पढ़ रहा है दही पे टेक्स लगाना पढ़ रहा है लाटे चावल पर टेक्स लगाना पड़ रहा है, गरीब आद में अपने बच्छों को दूद पिलाए, उस पर भी टेक्स लगाना पड़ रहा है, देश में पहली बार ऐसे हालात हो गए कि किंद सरकार कह रही है कि अब हमारे पास में पैसा नहीं है, हम सरकारी स्कूल नहीं सकते, सरकारी एस्पताल नहीं बनवा सकते, बुजरगों को पेंशन नहीं दे सकते, गरीब लोगों को राहत की योजना नहीं दे सकते, पहली बार देश में ऐसे हालात हो गए, यह हालात किसली हो गए, क्योंकि इन्होंने देश में टेक्स पेर्स का दिया हुआ पैसा, पानी दीजिये लेकिन टेक्सपेयर्स के पैसे को इन सब पे लगाने की जगा इन्होंने मोदी जी के दोस्तों की तिजोरी भरने पे लगा दिया भारतिये जनता पार्टी की सरकार के दौरान केंदर सरकार ने इस ते अपने दोस्तों के, मोदी जी के दोस्तों के दस लाक करोड रुबाए के loan माफ किये, पांच लाक करोड रुपए का tax उनका माफ किया. इस तरह से 15 लाख करोड रुपए अपने दोस्तों की तिजोरी में जनता का डाल के उसके बाद कह रहें कि अब दूद पे भी टेक्स दे जनता जही पे भी टेक्स दे और कोई चीज फ्री में नहीं मिलेगी सरकार की और से हर चीज का कीमत हो सरकारी स्कूलों में बच्चे साल में देश के इतिहास में पहली बार ऐसा मौका क्यों आया कि ये कदम उठाने पड़े तो ये फिर इदर दर की बात करने लगता है आज भारती जनता पार्टी के निता संबित पातरा जी ने भी मुझे लगा शायद इसका जवाब देंगे मैंने उनकी पूरी PC देखी इ आज आपके पास में स्कूल खोलने के पैसे नहीं है अस्पताल खोलने के लिए पैसे नहीं है आप कहा रहे हैं कि दूद्ध ही पे भी टेक्स लगेगा लोगों के इतनी बुरी हालात में देश के अर्थववस्ता को क्यों पोचा दिया आज आज आपके दोस्तवाद की इसकी वज़े से टेक्स क्यों लगाना पड़ रहा है, इसकी वज़े से सरकारी सुधाएं उन पे महंगी क्यों होंगी, उस पे पैसा क्यों लगेगा आपको ऐसे ऐसे कहना पड़ रहा है कि आज अपरी में कुछ दिया तो देश भरबाद हो जाएगा, इस हालात को आपने देश में क्यों धकिला इसके जवाब दीजे, इधर उधर की बात मत करिए, इधर उधर की बाते तो आप करते ही रहते हैं